स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के सब वरिशनेता, बाईयों और बहनों, बहने आज जादा दिख रही हैं तो काफी अच्छा लग रहा है, आम तोर से आम तोर से आपको पीछे बठाया जाता है, या कोने में बठाया जाता है, आज खुर्षों को साई में तर दिया है, पिछले साल कन्या कुमारी से कश्मीर तक हम भारत जोड़ो यात्रा पे चले, चार हजार किलोमेटर समुद्दर से लेकर हिमाले तक चले, और लाथों लोगों से मिलने का मौका, बात करने का मौका बिला, लोगों ने हमें कहा, कि देखिये आपने कन्या कुमारी से कश्मीर यात्रा कर ली, मगर बहुत सारे ऐसे प्रदेश हैं जहां आप नहीं गए, मनिपुर जहां आग लगी हुई है, सिविल वार सा महौल है, वहां आप नहीं गए, औरिश्वा, बिहार, नौटीस के प्रदेश, जहरखन, छत्तिसगर, गुजरात, इन प्रदेशों में नहीं गए, तो दूसरी भारत चोड़ो यात्रा होनी चाहिए, जो मनिपुर से मुंबाई तक जाए, और हमने ये बात एक्सप्ट कर ली, इसलिए मैं आज आपके सामने यहां खड़ा हूँ, दूसरी भारत चोड़ो यात्रा में, हमने नियाई शब्द जोड़ दिया, क्योंकि पहली यात्रा में, जिससे भी हम मिलते थे, चाहिए उतिसान हो, युवा हो, महिला हो, सब लोग हमसे कहते थे, कि देखिए जो हिंसा पैलरी है, जो नफरत पैलरी है, उसका कारण अन्याए है, किसानों के खिलाप अन्याए, महिलाओं के खिलाप अन्याए, जुवाओं के खिलाप अन्याए, गरीबों के खिलाप अन्याए, मज़्दूरों के खिलाप अन्याए, हिंदुस्तान के 90 प्रतिशत लोगों के साथ हर रोज अज्याए होता है पता नहीं आप जानते हैं या नए मगर हिंदुस्तान में 22 ऐसे लोग है जिनके पास उतना ही धन है जितना 70 क्रोड लोगों के पास एक तरफ 22 लोग और दूसरी तरफ 70 क्रोड लोग जितना उनके पास धन उतना इनके पास धन अरब पतियों का 16 लाग क्रोड रुपया भाग किया जाता है 16 लाग क्रोड रुपया आम आदमी को 16 लाग क्रोड रुपया कितना होता है नहीं समझा अधानी को जरूर समझ आ जाता है अरब पतियों समझ आ जाता है मगर आपको और हमको ये नंबर कितना बड़ा है नहीं समझा मनरेगा में पैसाथ हजार क्रोड रुपय लगते हैं एक साल के लिए जब मनरेगा चलाना हो तो पैसाथ हजार क्रोड रुपय पे चलता है नरेंद्र मोदी जी ने 20-25 लोगों का 16 लाग परोड रुपया करजा माग तिया 24 साल का मनरेगा पैसा नरेंद्र मोदी जी ने 22-25 लोगों को दिया 24 साल का मनरेगा का पैसा 22-25 लोगों का करजा माग करके लिए किसानों का करजा माग नहीं किया महियाओं का नहीं किया कॉलिज की फीसा माग नहीं किया मतूरों का नहीं माग किया जो देश में सबसे अमीर लोग है उनका सोला लाख करोर रुप्या कर्जा माप किया है इससे बड़ा अन्याए होई ही नहीं सकता मैं सिर्भ यह कह रहा हूँ कि अगर उनका कर्जा माप हो तो फिर किसानों का मज़ूनों का छोटे वियापारियों का युवाओ का भी कर्जा माप दोना चाहिए सिर्भ यह कह रहा है तो यह है आर्थे कन्याए दूसरा समाजी कन्याए देश में तक्रीबन पचास परसें पिछले बर के लोग है इक्जैक्ली कितने हैं कोई नहीं जाना अंदाजे से कह सकते हैं कि तक्रीबन पचास परसेंट है पच्पन में हो सकते हैं साथ भी हो सकते हैं किसी को नहीं बागए पंदरा परसेंट गलिप है पंदरा परसेंट माइनोरिटी हैं आठ परसेंट आधिवासी हैं पांच परसेंट गवीब जेनरल कास के लोग है मगर अगर आप भागीदारी देखे तो हिंदुस्तान के 90 परसेंट लोग कहीं ही निखाई दे गया यह मीडिया के हमारे में तो खड़े हैं कैमरा लिया खड़े हैं इनके मालिकों की लिस्ट निकालिए अगर आप चाहते हैं मैं आपको देदू मेरे पास हैं पचास साथ हैं यह देश के पूरे मीडिया को चलाते हैं जो भी आप टीवी में देखोगे यह पचास लोग दिनने लिते हैं अगर यह कुछ दिखाना चाहें विपक्ष कुछ दिखाना चाहें उपर से एक अधर आता है मोदीजी का चैरा दिर जाता है मीडिया पे आपको कभी के सालों की बात नहीं सुनाइए मज़ूरों की बात नहीं सुनाइए पेरोज़नारी महिंगाई की बात नहीं सुनाइए मोदीजी ने वाइदा किया था 400 रुपए का सिलिंडर था उसका मौती जी ने कहा था महेंगा है आज कितने का मिलता है 1100 का है मीडिया में आपको कभी ये बात नी बताई है अब लिस्स निकालिए उस लिस्स में आपको एक पिछना नी मिलेगा एक दलिक नी मिलेगा एक अधिमासी नी मिलेगा एक घरीब जन्रल कास का भी हक्ति नी मिले वो ही 25 लोग है जो पूरे ठेपूरे मीडिया को गांट्रोल करते हैं वो ही 25 लोग हैं जिनका 16,090 रृपया नरेंडर मोदी जी ने माग किया वो 24 घंटा आपको नरे नमुदी की का चहरा टीवी पे दिखाते हैं आपकी जो समस्यां उनके बारे में बोलते ही मीडियों छोड़िए हिदुस्तान की सबसे बाड़ी कंपनियों की लिस्टे का लिए 200 कंपनियों की लिस्टे का लिए चाहते मैं आप दे दूगा लिस्ट में आपको मालिकों की लिस्ट में आपको एक फिछला नहीं बिलेगा एक दलिक नहीं मिलेगा एक आदिवासी नहीं मिलेगा वोही 2-3 परसेंट वाले लोग मिलेगा senior management की लिस्ट निका लिए जो कंपनी में बड़े बड़े अफसर होते हैं उधर आपको एक पिछला नहीं मिलेगा एक दलित नहीं मिलेगा एक आजिर्वासी एक माइनॉरिटी कुछ नहीं मिलेगा नपे परसेंट हिंदुस्तान की उसमें कोई भागीदारी है पैसा आप देते हो अधानी जी को जो पैसा मिलता है वो आपकी जीएसी से आता है जो उनका करदा माप होता है आपकी जीएसी से आता है जितनी जीएसी आप देते हो उतनी जीएसी अधानी देता है आप हजार रुपे की शर्त गरीदो वो हजार रुपे की शर्त गरीदेगा अथारा परसेंट आप दो गया 18% बोदी उसकी आंदली लाखों करो रुपए आपकी आंदली 50 सदा GSC $2 ठीक है आप कहो कि भईया हमें कॉर्परेट इडिया में कोई नहीं चाहिए हमें मीडिया में इस्सेदारी नहीं चाहिए तो फिर मैं आपसे बहुँए ठीके बताओ सरकार में आपकी कितनी हिस्से गर 90 लोग हिंदुस्तान की सरकार को चलाते IAS अपसर है हिंदुस्तान के पूरे में पूरे बजट को बाठते हर रुपिया को वोई लोग बाठते महराश्रा में कितना पैसा आएगा शिक्षा में कितना पैसा जाएगा मन्रेगा में कितना जाएगा नैशनल हाइवे में कितना जाएगा सेजिया में कितने जाएगा अग्भी भी होगा या नहीं होगा ये सारे के सारे निल्डे ये नब्बे लोग लेते 90 लोग है पिछले कितने ती दलत कितने ती आधिरवासी कितने एक और हिंदुस्तान की सरकार 100 रुपे खर्च करती है 100 रुपे बेचती है तो पिछले दलत आधिवासी अफसर छे रुपे कर लिने लिते है दलतों की अबादी 15 परसेंट budget में हिस्सेदारी 1 ताधिवासी कि 8 परसेंट अबादी budget में अपसरों की हिस्सेदारी 100 रुपे में से 10 पैसर पिछले 50 परसेंट है कम से कम 5% की हिस्सेदारी उनके अफसर 5% कर्नितने लेते हैं सब मिलाके सो रुपए में से 6 रुपए कर्नितने दल्ले पिछले और आजिवासी अफसर लेते हैं सरकारम इरिया आपकी आगी दारिय नहीं आपके लोग कोई न मैठते हैं बड़ी मिनिस्ट्री में आपका कोई है निएर प्रखोंपानिंप सब्सक्राइब उदर आप नहीं हो, कॉलेज इसकी दिसकाल उदर नहीं हो, पैसा आप जरूर दोगे, बिमार होते हो जेट से आपका पैसा निकलेगा, हस्पताल को जमीन दी जाएगी, किसकी दी जाएगी, आदिवासी की, पिछडों की, दलेटों की, गरीब जेनरल कास की, जब जमीन देने का टाइम आता है, आपके सामने खड़े हो जाते हैं, जब भाविजारी देने का टाइम आता है, आपको भगा देें, और सबसे ज़़या नुक्षा महिराओं को होता है, क्यूंकि आपको डबल जोट लगती हैं, आप पिछले वर्की में हैं, और फिराँ महि है आप दलितुक की भीक भी है आप महिला भी हैं आब वाजी में आप महिला हैं आप गरी जह है आइप लंग को डालट क्षिश्प हर चीज में आप को डालनी नहीं से सारा धूंदाम से जुद सवाभाहि अल्ट करने अनरदे हो पटा के पोड़े डर्द गाना हुआ और फिर आपको बताए राता है कि देखे सर्वे के बाद आपको अरक्षन दिया जाएगा सर्वे कब होगा दस साल के बाद तो दूम नाम कर दिया परवट बाशन दे दिया मगर आपको अरक्षन दस साल बाद मिलेगा कॉंग्रेस पार्टी के सरकार आईगी एक कम हम आपको अरक्षन दे दें तो इस सर्वे की दुरत दें तो यह सबसे पहला काम है क्योंकि हम चाहते हैं कि इन सबसंद्साओं में हर इंस्टिउशन में मीडिया में, सरकार में लोकसबा, विदानसबा, पंचायतों में महिलाओं की भागिदारी को महिलाई दिखाई दे आपके हमारी 50% है खारगे जी ने आज आज एतिहासिक अनाउंस्वन किये सबसे पहला और शायद सबसे जरूरी हिंदुस्तान की हर गरीब महिला को क्याई वो मस्दूरी करे खेती करे छोटा जॉब करे हर गरीब महिला को सीधे बैंक अकाउंट में हिंदुस्तान की सरकार साल के एक लाक रुपे दिए कल मैं कादेवासी महिला के घर के सामने रुखा बात्ची की उनका बेटा पुलीस में मरती होने की कोचिश चरगा है उसका पेपर लीग होगा पेपर के दिन उसको पता लगेगा कि किसी अमीर बच्चे ने पेपर खरीद लिया और उसकी महनत बेकार बेटा उसकी माँ महीने के दस हजार रुपे कमाती है पच्चेस अदार रुपे का बिश्ली का बिल पानी का बिल पाच्चे घर में वो कपड़े दोने का कांथ करते हैं यूपी हमानी सरकार आएगी इंडिया की सरकार आएगी उसी महीना की आमदनी दुगनी हो जाएगी एक लाख रुपे उसके बैंक अकाउंट में हर साल औटॉमेटिक, डायरेक्ट उसके बैंक अकाउंट में जाएगी और वेसे ही हिंडुस्तान में करोड़ों महियाँ के साथ करोड़ों महियाँ के बैंक अकाउंट में साल का एक लाख रुपेया रुपे रुपे करांतिकारी कदम है अगर नरेल नमोदी जी अरब पतियों को 16 लाथ क्रोड रुपए दे सकते हैं तो हम करोडों महिनाओं को एक लाथ रुपए दे सकते हैं दूसरा एतियासिका सरकारी वेकन्सी में सरकारी जॉब्स में महिलाओं को 50% अरख से हर सरकारी ओफिस में कुछी सालों में आपको 50% महिलाए दिए तो और आपके लिए दरवाजा खोलने का काम कर रहे हैं आपके सातो रहा है में ही पड़ रही है गास सिलिंडर के दाम बढ़ने है पेट्रोल के दाम बढ़ने है हम आपके बैंक अकानमे एक लाथ रुपए दार सरकार में आपकी जले 해주 बनती हम 50% रिजर्वेशन देखे आपको अंदर दर्वागा खोल के लिए आशा आंगरणवाडी और मिट्रे मील में जो काम करती हैं सेंट्रल गवर्मन्ट का जो भागय जो शेर है उसको हम दुगना कर देए हर पंचायत में एक अधिकार मैत्री को हम अपॉइंट करें लिए वो महिलाओं को उनके अधिकारों के बारे में समझाएंगी और उनके अधिकारों के लिए उनके साथ मिलकर लड़े और आकरी का सावित्री फुले जी की जन भूमी है तो उनके याद में हम हर डिस्ट्रिक्ट में महिलाओं के लिए हॉस्टल फुले जो महिलाओं करती है जौब करती है उनके लिए हॉस्टल खोलेंगे उनको वहाँ पे सिक्रिर्टी मिलेगी अच्छा भूजर मिलेगा तो हर डिस्ट्रिक्ट में हमें सावित्रे फुले महिला हॉस्टल खोले जा रहे हैं तो ये हम आपके लिए काम करने चा रही है जो मैंने भागयतारी की बात काहीं पिच्छल वर्द की बात क्यी दलतों की मळगं दलत वर्द की आदिंवासी वर्द की बात की कلिप जर्टश नन्याव कते है कोई न मैंस रास्ता तो निकालना पड़ें ऐसे तो नहीं चला सकता है रास्ता जाती जनगर्ना है सब्की गिंती पिछले वर्द के कितने लोग है दुरित कितने है आदिवासी कितने है दलित महिलाएं कितनी है पिछले महिलाएं कितनी है गरीब जनरल कास की महिलाएं कितनी है गिंती और उसके बाद गिंती पर ही रुखने वाले हो गिंती पर ही रुखने वाले गिंती के बाद आर्थिक एकनोमिक और हिंदुस्तान की हर संस्का का सर्वे यह पता लगाना है कि मीडिया में महिलाओं की कितनी बागीदारी है दलितों की कितनी बागीदारी है पिछड़ों की कितनी बागीदारी है बड़ी-बड़ी कंपनियों में महिलाओं की कितनी बागीदारी दलित की कितनी आजिवाची की कितनी पिछलों की मितनी सरकारों में आपकी क्या भागीदारी है हिंदुस्तान का जब धन है उसमें से आपका कितना है और अरब पतियों का कितना है ये गेटा निकालना है इस गेटा के बिना 21.000 सदी में हिंदुस्तान प्रज़ती नहीं कर सकता है इस गेटा के बिना आप लोगों को इस देश में भागीदारी नहीं मिल सकते इसलिए मैनिफेस्टों में कॉंग्रेस पार्टी ने एक एतिहासिक बात लखी है जैसे हमारी सदकार आईगी जाती जंगरना आर्थिक सर्वेश इकनुमिक, फाइन्चल सर्वेः और हिंदुस्तान के जो संकों संसाइं है INSTITUTIONS हैं उन्स सब का सर्वेः जूद का जूद पानी का पानी हो जाएगा आपको पता लग जाएगा हिंदुस्तान का दों किसके आप में है आपके समाज के पास कितना है महिलाओं के पास कितना है ये करांतिकारी काम है हरी करांती आजादी सफेथ करांती कम्प्यूटर रेवलुशन ये सब कॉंग्रेस पार्टी ने किये थे आपके साथ मिलकर उतना ही बड़ा काम जाती जर्गरना उतना ही बड़ा काम है और ये हम आपके साथ मिलकर करने जा रहे हैं आपके सामने जो दिवार खड़ी है उसको हम तोड़ने जा रहे हैं आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद और अंत में प्रसिवाज़ी जिन्होंने ये पूरा और्गनाइज़ किया मैं आपका दिल से धन्यवाद करता हूँ बहुत धन्यवाद बहुत अच्छब प्रोग्राम आपके लिवाद किया धन्यवाद